मैं DR KAMLESH PRITWANI, SRKP government PG college Kishangarh से। आज बच्चों बीकॉम पार्ट्स सेकंड का पेपर सेकंड कॉर्पोरेट अकाउंटिंग का issue and forfeiture of shares का जो चैप्टर है उसका पार्ट सेकंड आपके लिए प्रस्तुत कर रही हूँ, जिसका मैंने पार्ट लिया है इसमें nature and classes of shares. Shares के टाइप्स मैंने आपको पहले अथोराइज कैपिटल इशूड पहले वाले लेक्चर में बताया था कि कैपिटल का पार्ट है अथोराइज्ड, इशूड, सब्सक्राइब्ड और called up capital, reserve capital, इनके बारे में हमने समझा था। अब हम यहाँ पे समझने वाले हैं कि जो शेयर्स कंपनी इशू कर रही है वो शेयर्स किस तरह के होते हैं, कैसे कंपनी उनको इशू करती है, मार्केट में मनी किस प्रकार से जो है उन पर कैसे कलेक्ट किया जाता है। तो बच्चों ये जो शेयर्स का हमने देखा कि हमने क्या किया, हमारी पूंजी को जैसे एक शेयर अपन अपना दस रुपये का है, हमने उस पूंजी को, कंपनी ने शेयर्स का मतलब क्या अंश में डिवाइड करना, हमारी टोटल पूंजी को हमने अंशों में डिवाइड कर लिया। चालीस लाख की आपकी कैपिटल है उसको आपने अंशों में डिवाइड कर लिया और हर आदमी को आप कहते हैं भी पर शेयर आप दस रुपये का ले रहे हैं और आपको जो है हमारे आपके दो लाख शेयर हम आपके सामने रख रहे हैं। तो इसका मतलब ये जो है अंशों में आपने पैसा डिवाइड कर लिया। अब आप कंपनी मेनली दो तरह के जो सेक्शन 86 इसका है कंपनी एक्ट का, उसमें हमने दो तरह के शेयर्स देखे कि कंपनी दो तरह के शेयर्स इशू कर सकती है मेनली, वो है प्रेफरेंस शेयर्स और इक्विटी शेयर्स। प्रेफरेंस शेयर्स वो हैं जिन्हें कुछ पूर्वाधिकार प्राप्त हैं और इक्विटी शेयर्स वो हैं जिन्हें कोई पूर्वाधिकार प्राप्त नहीं, कंपनी के रियल ऑनर्स हैं, उनको कहा जाएगा इक्विटी शेयर होल्डर्स। तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को कौन से अथोराइज्ड जो उनको अधिकार प्राप्त हैं, कुछ अलग से उनको जो अधिकार हैं वो हैं। पहला अधिकार उनको ये मिला हुआ है कि वो अपने जो है शेयर्स के ऊपर जो है उन्हें लाभांश का पूर्वाधिकार है। सबसे पहले अगर कंपनी जब भी डिविडेंड डिक्लेयर करती है, कंपनी अपने शेयर्स पे उनको लाभांश देती है, लाभ का हिस्सा देती है, तो लाभांश के लिए सबसे पहले पूर्वाधिकार अंशधारी को राइट होगा, उसके बाद अगर बचता है तो इक्विटी शेयर होल्डर्स लेंगे। इसके बाद दूसरा उनको पूर्वाधिकार ये कि जब कंपनी का समापन होगा, वाइंडिंग अप के टाइम भी पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का पैसा दिया जाएगा और इक्विटी शेयर होल्डर्स क्योंकि कंपनी के रियल ऑनर्स हैं वो इसके बाद में पैसा लेंगे। अब बात आती है कि प्रेफरेंस शेयर्स किस तरह के होते हैं, तो ये पार्टिसिपेटिंग भी होते हैं, नॉन पार्टिसिपेटिंग भी हो सकते हैं, रेडीमेबल भी हो सकते हैं, इरेडीमेबल भी हो सकते हैं, कम्युलेटिव हो सकते हैं, नॉन कम्युलेटिव हो सकते हैं। ये एक अलग पूरा जो है इसकी डिटेल में हम इसकी स्टडी कर सकते हैं। फिलहाल हमारे को इस स्टडी का यहाँ पर इतना कोई मीनिंग नहीं है क्योंकि उसके लिए एक अलग से चैप्टर होगा रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स का, वहाँ पर उसको हम समझेंगे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं इक्विटी शेयर्स की ओर। तो इक्विटी शेयर्स मैंने जैसा अभी आपको बताया कि इनके पास में कंपनी के रियल ऑनर्स हैं, कंपनी के इनके पास में वोटिंग के राइट्स हैं, कंपनी के मेन अथोराइज जो मालिक हैं एक तरह से ये तो, लेकिन इनके पास में पूर्वाधिकार नहीं, लाभांश इनको बाद में मिलेगा, after satisfying the preference share holders बाद में इनको लाभांश दिया जाएगा। और dividend on equity share is not fixed, इनका डिविडेंड फिक्स नहीं है। जैसे क्या होगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स की क्या होता है बच्चों, उनके आगे रेट लिखी होती है, जैसे हम कहते हैं।
Five percent preference shares, that means five percent क्या उसकी डिविडेंड की रेट है, एट परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स वो एट परसेंट उसकी डिविडेंड की रेट है। लेकिन इक्विटी शेयर होल्डर्स पे जो है उनका डिविडेंड फिक्स नहीं होता, और ये क्या होता है कि उनका फ्लक्चुएटिंग होता है। कैसे, जैसे कि आपके पास में कंपनी को लाभांश डिक्लेयर कर रही है ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी में से अगर आपने बारह परसेंट प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को दे दिया तो उन्हें एट मिल रहा है। अगर कंपनी ने डिविडेंड ही बारह परसेंट डिक्लेयर किया है और उसमें से कंपनी ने आठ परसेंट जो है प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को दे दिया तो आपकी कंपनी जो प्रेफर इक्विटी शेयर होल्डर्स हैं उन्हें चार परसेंट ही मिल रहा है। तो मतलब उन्हें संतोष करना पड़ेगा कि लास्ट में उन्हें ज़्यादा मिल रहा है कम मिल रहा है, वो क्योंकि कंपनी के वो रियल ऑनर हैं, कंपनी को चलाने वाले वही लोग हैं, वही कंपनी के मेन मालिक हैं। इसलिए इक्विटी शेयर कैपिटल में भी विथ वोटिंग राइट्स, इनको वोटिंग राइट्स हो सकते हैं, और ऐसा भी हो सकता है उसमें दो तीन तरह के अलग अलग टाइप्स बना दिए हैं, डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स हों, तो ये भी उनके अंतर्गत इस प्रकार से हम कर सकते हैं। चलिए अब हम आते हैं इशू ऑफ शेयर्स का प्रोसेस। बच्चों आपने इशू ऑफ शेयर के प्रोसेस को प्रैक्टिकली समझने की कोशिश करिए, क्योंकि बुक्स में जो दिया हुआ है और जो मैं आपको बता रही हूँ उसमें कुछ आपको फ़र्क लगेगा कि किस प्रकार से कंपनी वाकई क्या करती है। आपने बच्चों आ, कभी आपने न्यूज़पेपर में देखा और टेंडर्स कॉल होते हैं और कंपनी का इशू ऑफ शेयर भी, कंपनी के शेयर्स भी आते हैं जनता के सामने, प्रोस्पेक्टस कंपनी का आता है कि कंपनी किस प्रकार से उसके पास में पूंजी जो है कंपनी कैसे कलेक्ट करेगी, तो उसका प्रोस्पेक्टस सबके सामने, पब्लिक के सामने एक प्रोस्पेक्टस बना के, प्रविवरण बना करके रखना होता है। एक तरह से ये it is an invitation to public, ये पब्लिक को इन्विटेशन है कि आप अपनी पूंजी दीजिए और ये it needs funds for doing business. वो ये बताना चाहती है जनता को कि भाई हमें पूंजी चाहिए और आप हमें पूंजी देने वाले बन सकते हैं। तो इसमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन कंपनी के बारे में होती है, कंपनी क्या है, कैसे है, तो ये आप प्रोस्पेक्टस जनता के सामने रखा जा सकता है। News through newspaper, through agent, through brokers, ये जनता के सामने रखा जाता है। इसके बाद में आइए रिसिप्ट ऑफ एप्लीकेशंस। अब आपके एप्लीकेशन फॉर्म आपने पब्लिक के सामने रख दिया, ऑनलाइन भी हो सकता है, तो वो एप्लीकेशन फॉर्म आपने कंपनी का पता लगा, भाई रिलायंस है, बजाज है, ये कंपनी शेयर्स अपने मार्केट में इनवाइट कर रही है, तो आप उनके शेयर्स में एप्लीकेशन लगाते हैं और आपकी एप्लीकेशंस के अकॉर्डिंग वहाँ पर बैठ कर के बोर्ड डिसाइड होता है। Company has to get minimum subscription चाहिए होगा। अभी सेबी की गाइडलाइंस नहीं आई जिसमें कि ये कह दिया कि नाइन्टी परसेंट तो उनको पैसा मिलना ही चाहिए, मिनिमम सब्सक्रिप्शन होना ही चाहिए, और अगर नहीं होता है तो आप कंपनी का पैसा, जनता का पैसा वापस कर दो आप। और विद इन वन थर्टी डेज़, पहले आपने जिस दिन प्रोस्पेक्टस दिया उसके वन ट्वेंटी डेज़ में तो आप पैसा ले रहे हैं, कलेक्ट करते हैं, और अगर नहीं आता है तो वन थर्टी डेज़ में जनता को आपको वापस पहुंचाना होगा, क्योंकि अभी सेबी की गाइडलाइंस, कंपनी एक्ट, सारी चीज़ों के अंतर्गत जो है आपको शेयर्स अलॉट करने पड़ रहे हैं। तो मतलब ये नहीं कि आप अपनी मनमानी करके किसी तरह से जनता को परेशान कर सकते हैं, जनता को सही तरह से नहीं दें, तो ये सब पहले आपको तय करना होगा। तो आपने जनता के सामने शेयर रखे, जनता को आपने शेयर्स की एप्लीकेशंस आपके पास आ गई। अब प्रोसेस आता है तीसरा, अलॉटमेंट ऑफ शेयर्स का।
अलॉटमेंट ऑफ शेयर्स का प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर कंपनी के बैठ के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो होते हैं डिसाइड करते हैं कि कंपनी के किसको कितने शेयर्स अलॉट किए जाएँ। अब दैट डिपेंड्स अपॉन एप्लीकेशंस। आपने इनवाइट किए दो लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशंस और आपके पास में अगर दो लाख की जगह एप्लीकेशंस तीन लाख आ गई तो that is called over subscription. आपके पास में दो लाख से ज़्यादा की एप्लीकेशन आई है, ढाई लाख की आई है, दो लाख से ऊपर होते ही क्या कहलाएगा, अधि अभिदान हिंदी में कहेंगे, ओवर सब्सक्रिप्शन कहलाएगा। और अगर आपके पास में दो लाख की जगह एक लाख पच्चीस हज़ार या डेढ़ लाख की एप्लीकेशन से आती हैं, that is called minimum subscription. उसमें कम न्यून न्यून अभिदान हुआ है। अब न्यूनतम अभिदान कितना होगा वो मैंने आपको बता ही दिया, उतना लेना होगा। और अगर आपकी एप्लीकेशंस जो हैं वो दो लाख की दो लाख ही आई हैं, दैट मीन्स एट टोटल आपने जितना रखा है फुल वैल्यू का, वो आपका सब्सक्रिप्शन हुआ है। तो अलॉटमेंट ऑफ शेयर्स करने के लिए लीगल फॉर्मेलिटीज़ जो भी होंगी वो सब फुलफिल करनी होंगी। और इनको जो है अगर आपको लगता है कि ज़्यादा के शेयर्स आ गए तो बाकी को रिग्रेट करिए कि भाई हम आपको नहीं दे पा रहे हैं, हमारे पास बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस आ गई आपके पास, तो ये सब प्रोसेस इसमें वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनेगा इनके बीच में, आपके कंपनी के और शेयर होल्डर के बीच में एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनेगा कि उसको शेयर्स अलॉट किए जाने हैं, अलॉटमेंट का प्रोसीजर होगा। मिनिमम सब्सक्रिप्शन की गाइडलाइन भी कंपनी लॉ में स्पष्ट रूप से दी हुई है कि आपको बैठ कर के इन द ओपिनियन कि आपको जो है मिनिमम सब्सक्रिप्शन तो लेना ही होगा, और नहीं तो आपको जो नहीं मिल पा रहा जनता से पैसा तो आप पूरा का पूरा पैसा वापस करिए उन्हें, तो वो पैसा आपको उनको वापस से रिफंड करना होगा। तो ये जो मिनिमम सब्सक्रिप्शन है इसकी ज़रूरत क्यों पड़ेगी? The price of any property purchase, आपको कुछ खरीदना है, आपको प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस का पेमेंट करना है, कंपनी जब बनती है तो कुछ प्रारंभिक खर्चे होते हैं, उसके लीगल एक्सपेंसेस होते हैं, उसके आपके कोर्ट के खर्चे होते हैं, आपके डॉक्यूमेंट बनाने के खर्चे होते हैं, तो ये सारे खर्चे आपको उसमें पे करने पड़ सकते हैं। रिपेमेंट ऑफ मनी, आपने कहीं से इधर उधर से पैसा लिया है तो आपके पास पैसा आता है तो आप उनको भी वापस उनमें रिटर्न कर सकते हैं। वर्किंग कैपिटल अदर एक्सपेंडिचर, आपको अगर कोई यूजुअल कंडीशन में जो आपके बिजनेस में होते हैं उनके लिए ये पैसा रखा जा सकता है। तो इस तरह से if the condition is not satisfied, मैंने आपको बताया मिनिमम सब्सक्रिप्शन की कंडीशन अगर पूरी नहीं होती है तो आपको एंटायर अमाउंट, पूरा एप्लीकेशन मनी जो है वो लोगों को वापस करना होगा, सब्सक्रिप्शन मनी। और अगर इसमें आप डिले करते हैं तो आपकी क्लोजर करने की लिस्ट से तो company shall be liable to pay the amount with interest. अगर आपने टाइमली उनको 130 दिन में पैसा वापस नहीं लौटाया तो आपको उस पर ब्याज भी देना पड़ सकता है। चलिए अब हम कंडीशन यही मानते हैं कि हमारे शेयर्स जो हैं जनता के पास जा रहे हैं, जनता ने हमारा सब्सक्रिप्शन कर दिया है और मिनिमम सब्सक्रिप्शन की कंडीशन भी पूरी हो गई है, तो हम आगे बढ़ते हैं। अब हमें क्या करना होगा, वैल्यू ऑफ शेयर्स की तरफ हम देखते हैं कि शेयर्स किस तरह से जो इशू किए जाएँ। तो इसकी वैल्यू ऑफ शेयर्स की बात मैंने इसमें कही है। वैल्यू ऑफ शेयर्स जो होते हैं ये हैं वैल्यू ऑफ शेयर्स, तीन तरह की शेयर्स की वैल्यू होगी, पार वैल्यू, नॉमिनल वैल्यू जिसे कहा जाएगा, और प्रीमियम वैल्यू और डिस्काउंट वैल्यू, तीन तरह की वैल्यू होगी।
शेयर की बच्चों शेयर की फेस वैल्यू होती है। फेस वैल्यू मतलब जैसे कहते हैं हमारी जो मतलब मेन उसका अंकित मूल्य जैसे कहना चाहिए, नॉमिनल वैल्यू, जो उसकी डिसाइडेड वैल्यू कि आपने कहा भाई मेरा शेयर जो है दस रुपये का है, ये है उसकी फेस वैल्यू, नॉमिनल वैल्यू। लेकिन इस पार वैल्यू को आपने जनता के सामने जो इस शेयर को रखा, अब जनता उसको कितने पर लेती है, जनता के सामने आप कितने पर रख रहे हैं। अगर आपने दस रुपये का शेयर इशू भी nominal price is ten rupees and अगर उसकी इशू प्राइस भी आपकी दस रुपये ही है तो वो क्या कहलाएगा कि आपका जो शेयर है it is that is on par value, है ना। आपका issue price where issue price and nominal price is equal, आप ये फॉर्मूला लिख सकते हैं, लिखिए कि इशू प्राइस बराबर नॉमिनल प्राइस। अगर आपकी जो है उसका निर्गमन मूल्य तथा उसकी जो है अंकित मूल्य दोनों बराबर है, आपका अंकित मूल्य दस रुपये और आपने उस उतने पर ही उसे इशू किया है, तो ये कहलाएगा पार वैल्यू पर। और अगर प्रीमियम वैल्यू क्या होगी कि आपका जो शेयर है उसको आपने इशू प्राइस जो है उसकी आपकी नॉमिनल वैल्यू से ज़्यादा है, दस रुपये का आपका शेयर है, आप बाज़ार में बारह रुपये पे दे रहे हैं उसको, और तो भी पब्लिक आपकी ले रही है उस शेयर को, तो ये आपकी कहलाएगी बारह रुपये, एक्सेस अमाउंट आपको मिलता है, दैट इज़ प्रीमियम. और अगर डिस्काउंट आपका बाज़ार में मार्केट वैल्यू अच्छी नहीं है या मार्केट की सिचुएशन अच्छी नहीं है और आपको पैसा चाहिए ही, तो आप अपने शेयर को दस रुपये की अंकित मूल्य होते हुए आप उसे जो है बाज़ार में कम पर इशू कर रहे हैं, that is called difference discount, है ना। जहाँ पर फेस वैल्यू आपकी ज़्यादा हो गई minus issue price, issue price कम हो गई आपकी, तो डिफरेंस आपका क्या हो गया, डिस्काउंट। आपको ये नुकसान होता है कि कंपनी जो है डिस्काउंट पर शेयर्स को दे रही है, issue price is less than nominal value, ठीक है। अकाउंटिंग ट्रीटमेंट अगर हम इनका देखते हैं तो ऑन एप्लीकेशन जो हमें पैसा प्राप्त होता है उसके लिए सबसे पहले हम एंट्री करेंगे bank account D R to application. अब देखिए बच्चों, यहाँ पर हमें कुछ नहीं पता कि शेयर्स का पैसा कितना है क्या है, जो आ गया उसकी अपने एक एंट्री कर दी बैंक अकाउंट डी आर और पैसा बैंक अकाउंट में चला गया और एप्लीकेशन में आपने सारा पैसा डाल दिया। अब इसके बाद में हम उन्हें अलॉटमेंट का प्रोसेस करते हैं। अलॉटमेंट के प्रोसेस में पता चलता है कि वो कंपनी के शेयर होल्डर बनने भी हैं कि नहीं बनने। अगर आपको लगता है कि भाई ये तो ज़्यादा आ गए तो इनको पैसा वापस करें, ये प्रोसेस भी यहीं पर होगा, उन्हें रिफंड भी किया जा सकता है। तो सबसे पहले तो एप्लीकेशन के मनी को आपको क्या करना है, application share application to share capital. क्या होगा कि एप्लीकेशन तो अकाउंट ऐसा जो बंद होना है, क्योंकि आपने पहले एंट्री की bank account D R to share application, अब की आपने share application to share capital, तो इन दोनों एंट्री में अपन समझते हैं कि डेबिट और क्रेडिट को काट दें, शेयर एप्लीकेशन को हटा दीजिए तो एंट्री क्या बनी, bank account D R to share capital. यही एंट्री हमारी हर इंस्टॉलमेंट में बननी चाहिए, bank account D R to share capital बननी चाहिए, तो वही बन रही है। आप इसके बाद में अलॉटमेंट पे आपने फिर से पैसा ड्यू किया। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर ये क्वेश्चन आता है कि हम एप्लीकेशन मनी भी तो क्या करते हैं कि पहले पैसा मिलता है, ड्यू नहीं करते हम, उसको बाद में हम ट्रांसफ़र करते हैं। वहाँ ट्रांसफ़र की एंट्री क्या है आपकी, share application to share capital. लेकिन जब आप उसे जो है अलॉट करते हैं, अलॉटमेंट के बाद पहले पैसा ड्यू करेंगे, क्योंकि अब आपको पता है कि आपके इन शेयर होल्डर्स नॉन है, आपके जो नॉन शेयर होल्डर्स हैं उनसे आप वापस से अलॉटमेंट का पैसा मांगते हैं। किश्तें होती हैं ये सब बेटा, जैसे आपने तीन रुपये मांगा एप्लीकेशन का और पाँच रुपये आपने मांगा अलॉटमेंट का, तो अलॉटमेंट का पैसा आपने जनता से मांगा, शेयर अलॉटमेंट का पैसा मांगने पर आपको आप उनको share allotment to share capital करके उनको ड्यू करते हैं पैसे को, उनसे पैसा मांग रहे हैं। तीसरे नंबर की एंट्री इसमें आप देखिए share allotment to share capital. चलिए आपके पास में पैसा आपने ड्यू कर दिया, अब आपको अलॉटमेंट का पैसा मिलेगा। तो अलॉटमेंट का पैसा मिलने की एंट्री है bank account D R to share allotment. अच्छा इधर पाँचवें नंबर पे और चौथे नंबर पे हमने एंट्री दी कि adjustment of excess application money. आपके पास एप्लीकेशन पे ज़्यादा पैसा आ गया तो अब क्या करोगे आप, उस पैसे को अलॉटमेंट पे डाल दीजिए। कभी उनको अगर उससे अलॉटमेंट से भी ज़्यादा है, क्या उसके आगे की कॉल से भी ज़्यादा आ गया तो उनको वापस भी कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल ये समझिए कि उसको आपने अलॉटमेंट पर एडजस्ट कर दिया, भाई अलॉटमेंट पर उनको कहोगे कि कम देना और ये पैसा आपके पास उसमें आ गया। अब अलॉटमेंट का पैसा मिल रहा है आपको, उसकी एंट्री हम कर रहे हैं bank account D R to share allotment. तो अलॉटमेंट के इस प्रोसेस के बाद में अगले लेक्चर में आगे calls in arrear, calls in advance, उसकी एंट्रीज कैसे होती हैं, इन सबको बैलेंस शीट में कैसे दिखाया जाए उसको समझेंगे। धन्यवाद।